बिखराव के इस मोड़ पर खड़े हो गए हैं जहां एक दूसरे के लिए इस तरह के शब्दों और भाषाओं का इस्तेमाल किया गया और ये गठबंधन UTTAR PRADESH के परिप्रेक्ष्य में देखें तो अब तो टूट चुका है।
बिल्कुल, देखिए, ये गठबंधन संवादहीनता की वजह से टूटा या अत्यधिक आरोप लगाने की वजह से टूटा, लेकिन ये लगभग तय है कि अब INDIA गठबंधन में जो सपने सजोए गए थे, देश के सबसे बड़े राज्य में कांग्रेस और Samajwadi party के बीच काफ़ी हद तक मामला बिगड़ चुका है और गठबंधन की शकल सूरत अब लगता है कि बनेगी नहीं। आज जब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश चुनाव की, तब इस प्रदेश में जो पुराने जानकार लोग बैठे हैं राजनीति के, वो जानते हैं कि मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, दिल्ली हो, महाराष्ट्र हो, बिहार हो, यहाँ सब Samajwadi party मुलायम सिंह के ज़माने से चुनाव लड़ती रही है। दो चार विधायक इनके जीतते रहे हैं। महाराष्ट्र में आज भी Samajwadi party का विधायक है। तो ऐसे में Samajwadi party चुनाव हमेशा लड़ी और हर बार कभी कांग्रेस जीती, कभी वहाँ सपा जीती, वो भाजपा जीती। तो आज कहाँ से कांग्रेस हार जाएगी सपा के लड़ाने से? अगर उसकी लहर है तो वो जीते। अब अगर चाहते तो तालमेल कर सकते थे, हो सकता था कि पाँच सात सीटों पे कोई बात बनती, लेकिन भाजपा के लिए आज ये बहुत बड़ा दिन है, जश्न का दिन है, क्योंकि UTTAR PRADESH से उसको बड़ी उम्मीदें हैं। उनका लक्ष्य है कि हम अस्सी लोकसभा सीटें जीतें और कांग्रेस तैयारी कर रही है अस्सी लोकसभा सीट पर। अस्सी के नीचे कोई आने को तैयार नहीं है, तो गठबंधन कहाँ चलेगा? इस देश में नेताओं के गठबंधन एक साल नहीं चल पाते, तमाम पार्टियां इसका उदाहरण हैं। लेकिन जिस प्रदेश में कांग्रेस छत्तीस साल से सत्ता में ना हो, वो किस अभिमान और अहंकार पर लोकसभा चुनाव में जीतने का दावा कर रही है, ये शायद एक कपोल कल्पित कल्पना हो सकती है और ये कहा जाए ये अति उत्साह है। अभी कांग्रेस के पास जिलों में उतना मजबूत संगठन नहीं है, गांव में बस्ता लगाने वाले लोग नहीं हैं। कांग्रेस जहां पर है वहां पर खाली सांस ले पा रही है, bjp ने उसको इस तरह से जकड़ रखा है। अगर समाजवाद का सहारा मिलता तो शायद कुछ हाथ पैर वो फैला सकते थे, लेकिन अब इस तरह से चीजें चल रही हैं तो ये साफ है। आप अतीत देखिए कि अमेठी और रायबरेली में जब मुलायम सिंह जिंदा थे तब भी वहां पर सपा ने चुनाव नहीं लड़ा और इनके लिए सीटें वो छोड़ते रहे। rahul gandhi चुनाव हार गए पिछला, तब भी सपा ने वहां कैंडिडेट नहीं लड़ाया था। एक लोकसभा सीट है, अगर सपा वहां पर अखिलेश यादव कैंडिडेट उतारते हैं, तब कांग्रेस चाहे मायावती के हाथी पे सवार हो तब भी कुत्ता दौड़ा के काटी लेगा, चाहे जितनी ऊंचाई पे जाए। तो ये bjp आज की तारीख में जिस हिसाब से यूपी को अपना गढ़ बनाए हुए है, वहां पर कांग्रेस रिस्क ले रही है और ये रिस्क उसको नुकसान पहुंचा सकता है, ये बात साफ है। वैसे जब कल्याण सिंह जिंदा थे तो उन्होंने एक भाषण में कहा था कि कांग्रेस आई का नाम बदल के कांग्रेस गई कर दो, और आज तक कांग्रेस गई तो लौटी नहीं। और ऐसा स्थिति हर लोकसभा चुनाव में बनती है। कांग्रेस में बड़ा दम आता है कि मुसलमान उनके साथ आ जाएगा और वो सपा की परवाह करके बिना जीत लेंगे जीत लेंगे, और बाद में आज एक लोकसभा पर पहुंचे हैं। अब उनको यहाँ एक नई नई चर्चा चल रही है कि अगर समाजवादी नहीं तो मायावती से गठबंधन हो जाएगा और मुसलमान काफ़ी हद तक हमको वोट करेगा और दलित और ये गठजोड़ बना के हम चुनाव लड़ेंगे। उनके नेता इस बात पर चर्चा करने लगे हैं। लेकिन आजम खां के जेल जाने के बाद मुसलमान की सहानुभूति Samajwadi party और अखिलेश यादव के साथ बरकरार है। वो एक बड़ा वोट बैंक है। बिखराव तो हो सकता है, कांग्रेस पूरा खींच नहीं पाएगी लोकसभा में। तो ये भ्रम अगर उसको है तो ये उसका मुगालता है। ब्रजेश जी, एक फायदे में कांग्रेस जरूर रह सकती है कि मायावती के साथ लड़ने पे हो सकता है इनको 30-35 सीट मायावती दे दे। ये इनके जो नेता बचे खुचे हसरत पाले हैं लड़ने की, वो हो सकता है कि लड़ने के मौका पा जाए लोकसभा में। अब वो कितना वोट पाएंगे, जीतेंगे नहीं जीतेंगे, वो अलग बात है। देखिए, चुनाव समीकरण से लड़े जाते हैं, चुनाव संगठन से लड़ा जाता है। दोनों में bjp आगे है, ओबीसी का वोट उसके पास है, सवर्ण वोट उसे दे रहा है, दलित वोट पे वो डोरा डाल रही है, मायावती के पास 12% वोट बचा है, कांग्रेस के पास 2 से 3% है। तो कितना जो है घोड़ा का आप दौड़ा के जो है काबुली बना दोगे जब खच्चर जो है बन पहले से वो है। ये जो चीजें हैं आकलन पर और हवा पर नहीं चलती हैं। समीकरण तो बताएं, समीकरण क्या बनता है UTTAR PRADEsh में। तो ये कुल मिलाकर ब्रजेश जी UTTAR PRADEsh का आंकड़ा है।
जी।
गठबंधन रहा चाहे टूटे, सपा के पास 111 विधायक हैं, कांग्रेस के पास 2 हैं, उनके पास 5 सांसद थे, 3 बचे, इनके पास 1 है। अब ये जो फार्मूला लगाना चाहें, लेकिन इतना जरूर है कि कांग्रेस को प्रधानमंत्री बनना है, अखिलेश यादव प्रधानमंत्री नहीं बनना है। तो अगर मित्रता किसी बड़े संकल्प के लिए थोड़ी झुककर भी की जाए तो ये राजनीतिक समझ लोगों में होनी चाहिए।
हम्म।
वैसे दोनों तरफ युवा जोश, युवा खून है, और वो क्या करते हैं, bjp भाई दो जगह पर bjp को हरा चुकी है कांग्रेस, और कांग्रेस के नेता कह रहे हैं जो लोग विधानसभा के चुनाव है पाँच शून्य से जीतने जा रहे हैं, पाँच शून्य से जीतेंगे कि दो तीन से जीतेंगे, ये तो परिणाम चार दिसंबर को पता लगेगा, तीन तारीख को।
जी वीरेंद्र जी, तीन तारीख को। जी, जी।
लेकिन भाई हवा में पुल बांधने में कोई एतराज थोड़ी है, बांधते रहो, वो तो टिकने वाला है नहीं। सुनिएगा कि धुआं, हवा, जमीन, इन सब पर जो लोग नहीं रहते हैं उनके लिए रिजल्ट जब आता है तो कुछ बोलने को बचता नहीं है। कहते हैं कि गरीब इस बात को, अमीर इस बात को अपमान समझ बैठे कि ये गरीब खुद को कैसे इंसान समझ बैठे, और जुर्म करने वालों बस एक गलती कर दी, ये लोग अखबारों को बेजुबान समझ बैठे, और थोड़ी बुलंदी क्या मिली इन बादलों को, पागल खुद को ही पूरा आसमान समझ बैठे।
बहुत बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, आपका धन्यवाद ग्राउंड जीरो से अपने इनपुट और फीडबैक हमें उपलब्ध कराने के लिए। बहन भाइयों, इस पर।